सिक्स, Hindi vyakaran। मातृभाषा। मातृभाषा वह भाषा है जो बालक सबसे पहले अपनी माँ व परिवार से सीखता है। जैसे हिंदी भाषी परिवार में जन्मे बालक की मातृभाषा हिंदी होती है। मातृभाषा क्या होता है ये आप लोग जान गए होंगे। जो भाषा आप अपने परिवार में सीखते हैं सबसे पहले वही भाषा मातृभाषा कहलाती है। हिंदी भाषी परिवार में जो बालक जन्मे हैं उनका मातृभाषा हिंदी होता है। बोली सीमित क्षेत्र में प्रयोग में लाए जाने वाला, लाए जाने वाला भाषा का अल्पविकसित रूप बोली कहलाता है। एक राज्य में अनेक बोलियां प्रचलित हो सकती हैं। बोली में साहित्य की रचना प्राय नहीं होती। अवधी, ब्रज, खड़ी बोली आदि बोलियों में साहित्य की रचना हुई थी, परंतु आगे चलकर केवल खड़ी बोली भाषा का रूप ले पाई, जो वर्तमान समय में हिंदी के नाम से जानी जाती है। राष्ट्रभाषा। राष्ट्रभाषा वह भाषा है जिसका प्रयोग संपूर्ण राष्ट्र करता है। भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी है। राजभाषा। राजभाषा वह भाषा है जिसका प्रयोग देश के कार्यालयों में कामकाज के लिए किया जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार 14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया। इसलिए इस दिन अर्थात 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है। विश्व में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषाओं में हिंदी तृतीय स्थान रखती है। लिपि। जब मनुष्य ने भाषा का विकास करना आरंभ किया तब उसे ध्वनियों को निश्चित रूप देने की आवश्यकता अनुभव हुई। तब उसने ध्वनियों को चिन्हों के रूप देने आरंभ किए जो लिपि कहलाई। अतः किसी भाषा की उच्चरित ध्वनियों को लिखने की विधि लिपि कहलाती है। अब आता है व्याकरण। व्याकरण क्या है? व्याकरण वह शास्त्र है जिसके द्वारा किसी भाषा को शुद्ध रूप में बोलने, लिखने और पढ़ने के नियमों का ज्ञान होता है। अतः हम ये भी कह सकते हैं कि जिस माध्यम से हम शुद्ध शुद्ध लिखना, पढ़ना तथा बोलना सीखते हैं उसे व्याकरण कहते हैं। जिस प्रकार हमारा मस्तिष्क हमारे शरीर के सभी अंगों को सही ढंग से संकेत कर चलाता है, उसी प्रकार व्याकरण भाषा का सुव्यवस्थित निर्माण करता है। जिस प्रकार दिनों के मेल से सप्ताह, सप्ताहों के मेल से महीना और महीनों के मेल से वर्ष बनता है, उसी प्रकार अक्षरों के सार्थक मेल से शब्द, शब्दों के सार्थक मेल से वाक्य तथा वाक्यों के सार्थक मेल से भाषा बनती है। इस आधार पर व्याकरण के तीन अंग होते हैं। पहला है वर्ण विचार, दूसरा है शब्द विचार, तीसरा है वाक्य विचार। इनके संबंध में हम अगले अध्यायों में पढ़ेंगे।